Hey everyone, how are you all? Welcome to our channel sunil kumar creative hairstylist. I am Sunil और आज लाए हैं आप लोगों के लिए एक नया front variation जो कि बहुत इजी और बहुत फास्ट आप बना सकते हैं और बहुत सारी हेयर स्टाइलिंग के साथ में आप इसको दे सकते हैं। मीन्स आप बन के साथ बना सकते हो, उसको ओपन स्टाइलिंग के साथ में बना सकते हो और vintage waves like Hollywood wave जो हम बनाते हैं उसके साथ भी इसका बहुत अच्छा लुक आता है। बहुत सारे लोगों ने मुझे इसके लिए पूछा कि सर आप इस तरह का, का front variation हम कैसे बनाएं, एक शॉर्ट वीडियो ज़रूर डाल दीजिएगा। आज हम डिटेल explanation दे रहे हैं इस front variation के बारे में। सो चलिए दोस्तों देख लेते हैं कैसे इसने होना है। सो ओके दोस्तों, फ्रंट के लिए आपने जो है साइड पार्टीशन है, ये हमारी साइड पार्टिंग के साथ में हम काम कर रहे हैं और यहाँ से आईब्रोज के आर्च पॉइंट से सेम आपने यू टाइप ऑफ सेक्शन या वी टाइप ऑफ सेक्शन आप ऐसे ड्रॉ कर सकते हैं। So this is the section basically for the front variation. कुछ इस तरीके से ये नज़र आएगा आपको। अदर साइड से हमने इसको लाइंस वर्क के लिए छोड़ दिया है। अब इसमें आपको वर्क करना है। सो, इसमें आपको जो वॉल्यूम जो है वो ऐसा चाहिए और ये फॉलिंग फ्रिंजेस फ्रंट की तरफ आनी चाहिए एंड वॉल्यूम के साथ भी। तो इस तरीके का वॉल्यूम आपको क्रिएट करना है बेसिकली। ये बाउंस चाहिए हमें और देन ये यहाँ से जाने के बाद पीछे आएगा। तो ये वॉल्यूम को आपने प्ले करना है जिससे क्लाइंट के फेस पे लेंथ भी आएगी और वो अच्छा भी लगेगा। तो इसके लिए पहले तो आपको हेयर की जो कॉम डायरेक्शन है आपको इसको फ्रंट की ही तरफ आपने कॉम करना है डाउनवर्ड, और उसके बाद में आप यहाँ से जो है डायगोनल सेक्शन आपने लेने हैं। सो हमने इसमें तीन या चार सेक्शन आप ले सकते हैं इसमें। सो पहला सेक्शन हम लेंगे फ्रंट ऑफ पॉइंट से ही। देखो तो यहाँ से इस कॉर्नर पॉइंट से आपने सीधा या डायगोनल टाइप ऑफ सेक्शन लेना है कुछ इस तरीके से, और इसको आपको बैक कॉम करना है ऐसे पीछे की तरफ से आप इसको बैक कॉम करेंगे। So right now I am just doing back comb on root area. तो आपको रूट एरिया पे बैक कॉम करना है। इसको आगे की तरफ ऐसे पकड़ें और ये छोटे छोटे हेयर को आपने रूट एरिया पे प्रेस करना है। जो आप बैक कॉम करेंगे वो आपने छोटे छोटे हेयर को यूज़ करके करना है, बड़े हेयर या लॉन्ग हेयर नहीं लेने। यहाँ का बैक कॉम नहीं लेना है, लेंथ से नहीं लेना है। आप जो रूट के नियरेस्ट स्मॉलर ब्रेकेज हेयर है उन्हीं का आप यूज़ करें और ये भी ख्याल रखना है कि बैक कॉम फ्रंट पे ना आए ज़्यादा। <clears throat> सो कुछ इस तरीके से आप इसको बैक कॉम करेंगे और इसको हमने टाइट कर देना है ऑन रूट एरिया। फ्रंट पे आपने इसको क्लीन रखना है, फ्रंट पे आप इसको क्लीनिंग दिखाएंगे। So make sure it should be clean from the front point. So ये हमने बैक कॉम किया इसमें और होल्ड स्प्रे का आप इस पर यूज़ करेंगे फ्रॉम इनसाइड। सेकेंड सेक्शन भी आपने लेना है ऐसे ही। सो डायगोनल सेक्शन हमने लिया है अगेन। सो इस तरीके का डायगोनल सेक्शन आप अगेन लेंगे। मैं आपको डाउन करके दिखा रहा हूँ। See again same diagonal section हमने लिया है and this is the coverage layer. ये लास्ट आपका कवरेज लेयर सेक्शन रहेगा, उसको आपने थोड़ा क्लीनर रखना है। तो इसको पीछे की तरफ और इसको आगे की तरफ आप बैक कॉम करेंगे अगेन छोटे छोटे हेयर से, वन टू थ्री फोर, जितनी आपको हाइट चाहिए वहाँ तक आप बैक कॉम के स्टेप्स बनाएंगे, ऊपर चलेंगे आप, इसको भी आप स्प्रे करेंगे और इसको भी आपने फ्रंट की तरफ ले आना है। ये कॉर्नर कॉर्नर से आपके हेयर निकलेंगे, इनको आपने क्लीन करना है ताकि ये कॉर्नर से बाहर ना जाएं। नीट एंड क्लीन लगना चाहिए आपके बैंग्स वॉल्यूम के साथ। <clears throat> देन ये सबसे पीछे वाला सेक्शन जो है इसको आप हल्का हल्का जस्ट रूट पे ही आपने हल्का सा माइनर सा बैक कॉम करना है। स्प्रे करेंगे इसके ऊपर और इसको भी आपने प्लेन क्लीन लुक में आपने प्ले करना है। तो दैट्स इट। इस तरीके से आप इसके लिए पहले बैक कॉम करेंगे एंड इसके बाद जो है आपने सभी हेयर को पीछे की तरफ बैकवर्ड की तरफ कॉम करना है, कॉम करना है। फ्रंट लेयर को आपने क्लीन रखना है, it should be neat and clean, clean from corner to corner. Other corner side से भी आपको इसको क्लीन करना है। यस, इट्स लुकिंग नाइस। और यहाँ पे आपको हाथ से जो है ऐसे पकड़ना है, कितना वॉल्यूम आपको चाहिए, स्लोप तैयार करेंगे। बैकवर्ड देखो, ये पीछे का सेक्शन हमने क्लीन रखा है, यहाँ से स्टाइलिंग नज़र आएगी। सो यहाँ से हमने जो लास्ट कवरेज सेक्शन था उसको क्लीन रखना है और नीचे हमने ऐसे हाथ से इसको सपोर्ट लगा के रखा हुआ है ताकि इस वॉल्यूम को आप मेंटेन कर सकें। से आप हैंड पोजीशन को नोट करें, जैसे मैंने रखा हुआ है ऐसे ऊपर की तरफ, और इसको एज इट इज़ आप होल्ड स्प्रे से, अभी हम ये पी प्रोफेशनल स्प्रे का आप यूज़ कर रहे हैं। So this is P spray basically right now I am just using it's hold, it's holding spray. कोई सा भी होल्ड स्प्रे आप यूज़ कर सकते हो। ऐसे आपने स्लोप बनाना है, ऊपर हाइट देनी है और इसके बाद आप स्प्रे कर देंगे। सो हमने स्प्रे किया, क्लीन करने हैं सभी छोटे छोटे फ्लाई फ्रिजी है, ये स्लोप आपने देना है। छोटे छोटे फ्लाई फ्रिजी हेयर को कंट्रोल करें। बैक साइड से भी आपने स्प्रे किया, क्लीन करना है बैंग्स को, छोटे छोटे फ्लाई फ्रिजी हेयर को आप कंट्रोल करेंगे, नीट एंड क्लीन करना है। सी, तो ये टर्न बनाना है आपने और उसको फिक्स भी करना है। अंदर हमने बैक कॉम रखा है, अच्छा बैक कॉम किया है हमने, बिकॉज ये वॉल्यूम आपको पूरे फंक्शन में चलाना है। क्लाइंट की आ, जितना भी लंबा आपका फंक्शन चलेगा, सो क्लाइंट को ये लॉन्ग टाइम के लिए स्टेबल चाहिए, इसलिए हमने उसको अंदर से बैक कॉम किया और ये वॉल्यूम मेंटेन रहे, गिरे ना, इसलिए हमने अंदर से बैक कॉम रखा है। अब हम उसको क्लीन कर रहे हैं और स्प्रे से फिक्स भी कर रहे हैं।
अगेन स्प्रे, ब्लू करें, क्लीन करें, सुखाएं स्प्रे को। See so this is the volume जो हमने फ्रंट पे दिया अभी क्लाइंट के। और इस वाली बैंक्स को आपने थोड़ा स्प्रेड करना है, जितना आपको फॉल चाहिए आप उसको फॉल दे सकते हैं। तो पहले आप कॉर्नर पॉइंट से क्लीन रखें, डाउनवर्ड आना है नीचे की तरफ, जितना आपको फॉल चाहिए उतना आप फॉल दें। स्प्रे करें इस पर, क्लीन करें कॉर्नर पॉइंट से, इसको डाउन पॉइंट पे आना है। सी, और यहाँ से आपने लगा लेनी है यू पिंस, और यहाँ से आपने लगा लेनी है यू पिंस ताकि ये ज़्यादा बैकवर्ड की तरफ ना आए। सो यहाँ पे आपने यू पिंस लगा लेनी है। यू पिंस आप थोड़ा डायगोनल वे में आगे की तरफ ऐसे आपने लगानी है ताकि ये सेक्शन उठे ना। डायगोनल आगे की तरफ लगानी है ताकि ये सेक्शन उठे ना। ख्याल रहे इसको इससे पीछे नहीं देना है, यहाँ से हम इसको बैकवर्ड की तरफ फिर घुमा देंगे। यहाँ से आपका पफ होगा, अगर आप पफ भी बना रहे होंगे सो बैक पॉइंट पे आपका पफ आएगा और ये आपकी फॉलिंग बैंक्स आ जाएगी विद द वॉल्यूम। फॉल आप आईब्रोज़ की आर्च तक दे सकते हैं, जितना भी फॉल क्लाइंट के फेस पे सूटेबल हो रहा है उतना आप प्रेजेंट कर सकते हैं। धीरे धीरे हम यू पिन से इसको फ्रंट की तरफ दबा रहे हैं, प्रेस कर रहे हैं और रिमेनिंग पार्ट को बैकवर्ड की तरफ ले जा रहे हैं। स्प्रे करें, छोटे छोटे फ्लाई फ्रिजी हेयर को आपने साथ साथ में ही कंट्रोल करना है। ये देखिए, और यहाँ पे भी आप पिंस लगाएंगे, यू पिंस। सो यहाँ पे हमने फिर यू पिंस लगाई, उसको प्रेस करने के लिए, दबाने के लिए यहाँ पे हमें ये दबा हुआ चाहिए। एंड रिमेनिंग सेक्शन को आप पीछे की तरफ जाएंगे टर्न करके। Yes, it's looking nice. So ऐसे आप फॉल तैयार करेंगे अगर आप बन स्टाइलिंग दे रहे होंगे। सो यहाँ से आपने फॉल भी बनाया और रिमेनिंग सेक्शन को आप पीछे ले जाएंगे। यहाँ से बहुत ज़्यादा हैवी वॉल्यूम नहीं दिया है हमने, साइड पॉइंट से ज़्यादा बाहर नहीं जाना है, बस साइड लॉक को कवर करें। पफ के साथ में आपने इसकी राउंड शेप मेंटेन करनी है। यहाँ से पफ होगा तो यहाँ पे ये मिल जाएगा। Yes, it's looking nice. तो ऐसा सिंपल सा आप फ्रंट तैयार कर सकते हैं। It's looking nice with the volume. ऐसे आप वॉल्यूम के साथ इसको दिखा सकते हैं और इसको ठीक पोनीटेल के पीछे हमने अभी यू पिन से होल्ड कर लिया है। सो बेसिकली क्लाइंट को ये जो फ्रंट वॉल्यूम है ये चाहे ये होता है, उनको ये बाउंस चाहिए और ये स्टेबल रहना चाहिए। इसको आप थोड़ा फॉरवर्ड की तरफ भी प्ले कर सकते हो अकॉर्डिंग टू क्लाइंट रिक्वायरमेंट, उनको ये कितना फॉल चाहिए या कितना पार्ट आप उसको विजिबल रखना चाहते हो, किस तरीके से आप इसकी सेटिंग चाहते हो। सो ये वाला पार्ट अब ये वॉल्यूमाइज्ड ही रहेगा, ये गिरेगा नहीं। बहुत सारे लोग यहाँ पे स्टील क्लिप भी लगा देते हैं इसको ऐसे होल्ड रखने के लिए, बट वो नहीं लगानी है आपने, उसकी ज़रूरत नहीं है। That's it. तो ऐसे आप इस फ्रंट को तैयार करेंगे, up and fall down, but ये फ्रंट की तरफ है, इट्स ये फ्रंट की तरफ गिरता हुआ है। सो ये फेस की तरफ गिरता हुआ आता है, बैकवर्ड की तरफ नहीं है ये, इट्स टूवर्ड्स टू फेस। और इसको आप यहाँ पे हॉलीवुड वेव, यहाँ पे आप हॉलीवुड वेव प्रेजेंट कर सकते हैं अगर आप ओपन में दिखा रहे हैं। मीन्स यहाँ से आपकी हॉलीवुड वेव या विंटेज वेव भी आ सकते हैं इसी फ्रंट के साथ में।
अब अदर साइड से भी आप थोड़ा सा इसको प्ले कर लेते हैं ताकि फ्रंट का लुक आ जाना है। अदर साइड से भी ये नीटर front variation है तो अदर साइड से भी आपने नीट एंड क्लीन लुक देनी है। सिर्फ आपने जो है इसको वॉल्यूम तैयार करना है। उधर भी आपने बाउंस दिया है तो यहाँ पे भी आपको बाउंस चाहिए। पतला सेक्शन है तो आप इसको वर्टिकल में ले सकते हैं और बैक कॉम करेंगे from the back of the point. अच्छा खासा वॉल्यूम आप दे सकते हैं। उधर के वॉल्यूम को साथ में आपने मेंटेन करना है, बैलेंस करना है बेसिकली। तो क्लाइंट का फेस जो है वो दोनों तरफ से ऐसा ना लगे कि एक तरफ ज़्यादा वॉल्यूम हो गया है, एक तरफ कम हो गया है। तो यहाँ पे भी हम बैक कॉम कर रहे हैं ऑन रूट एरिया और इस पर भी आपने बैक कॉम करना है just on root area. Breakage hair को लें, रूट पे प्रेस करें। ये टूटे बाल लेने हैं आपने, जो भी ब्रेकेजेस हेयर होते हैं उनको जस्ट रूट एरिया तक आप प्रेस करें, उसके बाद में स्प्रे करें, दैट्स इट. तो वही जो है आपके सेक्शन को लिफ्ट अप करके बाउंस देता है। बस इसको टॉप से क्लीन कर लें। टॉप लेयर को आपने क्लीन करना है, बाउंस दिखाना है। फ्रंट से भी it should be neat and clean, that's it. इसको क्लीन करें, क्लीन करें। ओवल शेप मेंटेन करनी है आपने। गोलाई जितना बाउंस सुटेबल लग रहा है उतना आप यहाँ से भी रखेंगे। जब भी आप इस सेक्शन के ऊपर काम कर रहे हैं ध्यान रखें ये टॉप का वॉल्यूम यहाँ टॉप पे ज़्यादा होना चाहिए और नीचे नीचे आते आते आपका जो है वॉल्यूम घटते जाना चाहिए और ईयर पॉइंट पे आते आते वो बिल्कुल ज़ीरो हो जाएगा, कम हो जाएगा। दैट्स इट. इस सेक्शन को भी हम पोनीटेल के अपोजिट साइड ले आए हैं। बैक पॉइंट पे आप बन वगैरह बना सकते हैं बेसिकली यहाँ। सो ऐसे आपने फ्रंट पे इसको भी वॉल्यूम लुक देना है। नीडल टेल कॉम से इसको बैलेंस करें। ये जो आपकी नीडल टेल कॉम आती है इसके साथ में आप इसको हल्का सा यहाँ पे आउट कर लें। ये बेसिकली पफ बैलेंसिंग के लिए काम आती है और बाकी केमिकल वर्क में you know very well for the making highlight streaks वगैरह के लिए। यस, तो यहाँ से भी आपने जो है बाउंस तैयार करना है। इट्स लुकिंग नाइस. स्प्रे करें और इसको भी आपने क्लीन करना है। दैट्स इट एंड लॉक कर लेना है। सो ये हमने स्प्रे किया, फिक्सिंग स्प्रे, इसको सेट कर देना है आपने। दैट्स इट. तो this is neat and clean hair styling, simple front है, बहुत आसानी से आप इसको बना सकते हैं and it's very easy. Client के फेस के अकॉर्डिंगली आप वॉल्यूम रखें जितना भी आपके क्लाइंट के ऊपर सुटेबल लगे। एंड इसको भी आप अपोजिट साइड आएंगे और यहाँ आपने इसको लॉक कर देना है। तो ये पोनीटेल के अपोजिट साइड भी आप आएंगे और जस्ट इसको यहीं पे आपने बॉब पिन की मदद से लॉक कर देना है। So this is the front variation. Basically base में आपका पफ आ जाना है और बैक में आप कुछ भी बना सकते हो, डिपेंड्स ऑन योर रिक्वायरमेंट, आप कुछ भी तैयार कर सकते हैं। So this is the front variation basically. ये आपका वॉल्यूम आना है ऊपर, ये फॉल आएगा, यहाँ से आप ठीक इसको पोनीटेल की तरफ ले जाएंगे। सो यहाँ हम इसको पोनीटेल की तरफ ले गए हैं। या इट्स लुकिंग ब्यूटीफुल. यहाँ से हमने इसको बाउंस तैयार किया है ताकि वो दूसरी तरफ से भी बिल्कुल फ्लैटर ना लगे। और मिडिल ऑफ पॉइंट पे यहाँ पे आप पफ दे सकते हैं टॉप पॉइंट पे।
Yeah so this is the beautiful front variation. Back point पे चाहे आप ऐसी पोनीटेल दे सकते हैं, प्लेन सा इसको वॉल्यूम करके, या थोड़ी थोड़ी लाइनें आप इस पर दिखा सकते हो, एज डिपेंड ऑन यू। और नीचे आप कर्ल्स कर सकते हैं तो काफ़ी सुंदर वो लगेंगी। So this is the front variation video basically. So इस तरीके से आपने इसको तैयार कर लेना है। यस, इट्स लुकिंग नाइस। ये पिंस आपने बाद में हटा देनी है जब ये सूख जाएगा, then you can remove it, that's it. तो इनको हम हटा रहे हैं हल्के हाथ से, बिल्कुल झटके से नहीं हटानी है, धीरे धीरे। सो, ऐसे ही आप इन पिंस को हटाएंगे और ये सेक्शन अपनी जगह पे लॉक हो जाना है। या इट्स लुकिंग ब्यूटीफुल। सो वैसे ही आप इस front variation को तैयार करेंगे।
Okay guys,
Guys, this is the final result. कुछ इस तरीके से आपने इस front variation को बना लेना है। उम्मीद है आप लोगों को समझ में आया होगा कैसे इस front variation को तैयार करना है। होप सो अब आप इस front variation को अपने क्लाइंट के ऊपर बना पाएंगे। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो इसे लाइक शेयर ज़रूर करें, कमेंट्स बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं वीडियो आपको कैसा लगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो इसे लाइक शेयर ज़रूर करें अपने दोस्तों के साथ में और उन सभी लोगों के साथ में जिनको भी हेयर स्टाइलिंग सीखनी है। और हाँ, अगर आप हमारे चैनल पे नए आए तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और आइकन बेल जो नोटिफिकेशन बेल है उसको ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। सो ओके दोस्तों, आज के लिए इतना ही। मिलते हैं नई वीडियो में कुछ नई स्टाइलिंग के साथ। तब तक अपना ध्यान रखिएगा और आप सभी लोगों का प्यार एंड सपोर्ट ऐसे बनाए रखिएगा। Till then, see you soon, bye bye.